ने जो है मुझे अभी हम जो है ये देखिए दोस्तों, इसने जो है अभी ये बाइट भी करेगा। देखिए दोस्तों, क्योंकि ये काफ़ी जो है। हेलो फ्रेंड्स, मैं योगाचार्य एवं snake saver lokendra sharma स्वागत करता हूँ आपका अपने YouTube channel bijnor yoga boy में। दोस्तों, आप सभी से रिक्वेस्ट है कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़, अगर आप अनेक प्रकार के जीव जंतुओं के बारे में अच्छी अच्छी नॉलेज चाहते हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आज हम आपको ऐसे एक नन्हे मुन्ने एक जीव से ऐसे जो है अवगत कराने वाले हैं, ऐसी जानकारी आपको देने वाले हैं जिसके बारे में सभी लोग जानते हैं। और लोगों का कहना है कि अगर ये काट ले और काट के जो है ये नहा ले तुरंत, कुछ लोग कहते हैं कि अपने टॉयलेट में नहा ले तो जो है इंसान की जो है तुरंत मौत हो जाती है और ये बहुत ज़्यादा जहरीला होता है, ऐसा लोगों का कहना है। ऐसा मैं नहीं कह रहा हूँ, लेकिन हम अभी जो है आपको जो है उस जीव के बारे में जो भी हम आपको दिखाने वाले हैं पूरी जानकारी देंगे, क्योंकि हमने अभी उसको जो है rescue किया था और फ़िलहाल हम उसको जो है रिलीज़ करने के लिए आए हैं। तो अभी आप देख सकते हैं हमारे पास में एक ये डिब्बा है, तो इसी में हमने उसको अभी रखा हुआ है। तो जैसा कि आप अभी देख सकते हैं दोस्तों, अभी आपको जो है डिब्बे में भी ये दिख रहा होगा, तो देख सकते हैं। और यहाँ पर जो है ऑक्सीजन के लिए आप देख सकते हैं, हमारा जो प्रत्येक जो डिब्बे होते हैं, सारे जो डिब्बे हैं उन सभी में हम जो है ये देख सकते हैं काफ़ी सारे जो है छेद ऑक्सीजन के लिए खोले रहते हैं, जिससे कि कोई भी जीव हम जो पकड़ें तो उसको कोई भी प्रॉब्लम ना हो दोस्तों। तो अभी हम इसको आपको निकाल के भी दिखाएंगे और इससे बाइट करके भी आपको दिखाएंगे कि ये जो लोगों के मन में जो अंधविश्वास फैला हुआ है, हमारा देखिए जो हमारा जो मेन उद्देश्य है वो यही है कि लोगों के मन से जो है जो अंधविश्वास है, जो पुराने जो वहम उनके मन में जो पुराना बैठा हुआ है, जो लोगों ने बैठा रखा है, डरा रखा है उनको, वो उनका वहम दूर हो और वो ज़्यादा से ज़्यादा जो है जीव जंतुओं को बचाएँ, क्योंकि इनका बचे रहना, क्योंकि मैं अपनी हर वीडियो में बताता हूँ, इनका जो है बचे रहना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है हमारे पर्यावरण के लिए, हमारे लिए। तो होता यही है कि हम बिना नॉलेज के, बिना जाने, जैसा हमारे मन में जो है लोगों ने अंधविश्वास पैदा कर दिया है, उसी के आधार पर हम जो है जीव जंतुओं को मारने का कार्य कर रहे हैं। तो ऐसा बिल्कुल भी ना करें और कभी भी देख करके वीडियो को कॉपी भी ना करें, क्योंकि ये काम केवल एक एक्सपर्ट के लिए है। मैं अपनी हर वीडियो में बताता हूँ दोस्तों, होता क्या है अक्सर कि जब हम कोई, हमें जब कोई भी जो नॉन वेनमस या वेनमस जीव, जीव होता है, यानी जहर वाला या बिना जहर वाला जीव होता है, जब वो हमको काटता है तो अक्सर होता है क्या है कि हम घबरा जाते हैं और घबराहट के कारण कुछ ही देर में कुछ अगर लोग आपके पास हैं, भीड़ भड़ाके में आप हैं, तो वो आपको डरा सकते हैं, आपकी जो है हृदयघात से, हार्ट अटैक से मौत हो सकती है। इसलिए वीडियो को देख करके कॉपी बिल्कुल ना करें, क्योंकि ये काम केवल एक एक्सपर्ट के लिए है। मुझे लगभग पिछले दस बारह साल इसी कार्य को करते हुए हो चुके हैं। अभी फ़िलहाल हम आपको निकाल के दिखा रहे हैं। काफ़ी जो देर इसको रखे हुए इसमें हो गई है और गर्मी का सीज़न है, काफ़ी तेज़ गर्मी पड़ रही है, तो अभी ये भी इसमें फ़िलहाल तो हमने जैसा कि बताया ऑक्सीजन के लिए काफ़ी सारे छेद तो खोल रखे हैं, लेकिन फिर भी जब हम किसी जीव को इसमें जो है बंद करते हैं तो वो काफ़ी ज़्यादा परेशान हो जाता है। तो अभी फ़िलहाल हम इसको <clears throat> निकाल के दिखाएंगे आपको और इससे बाइट करके भी हम करवा के भी दिखाएंगे, क्योंकि लोगों के मन में एक अंधविश्वास फैला हुआ है और इस जीव को सभी जानते हैं, विषखपरा, vishkhopra के नाम से कुछ विषखबरा बोल देते हैं, कोई vishkhopra बोल देते हैं। और गोहो बोल देते हैं, गोयरा बोल देते हैं, काफ़ी सारे अलग अलग जगह पर अलग अलग इनके नाम हैं दोस्तों। और ये उसी क्योंकि इंग्लिश में इसको Monitor lizard बोलते हैं, उसी monitor lizard का ये बेबी है। जो आप मेरी पहली वीडियो में अगर आपने देखी होगी तो मेरी पहली वीडियो में आप देख चुके होंगे, हमने एक बिग साइज़ की monitor lizard जिसको हम गोह बोलते हैं, patragoh बोल देते हैं, कोई गोयरा बोल देते हैं, अलग अलग जगह पर अलग अलग इसके नाम होते हैं। तो उसी का ये बेबी होता है और बिल्कुल नॉन वेनमस होता है। और फ़िलहाल हम इसको आपको जो है निकाल के दिखा देते हैं दोस्तों अभी, क्योंकि ये बाइट भी करेगा क्योंकि काफ़ी ज़्यादा ये परेशान है। देखिए इसके अभी आप देख सकते हैं, इसके ये बिल्कुल निर्विष होता है, नॉन वेनमस होता है दोस्तों। लेकिन मैंने अपनी पहली वीडियो में बताया था कि जैसा कि ये जो है सड़े गले मांस को खाता है तो इसके मुंह में जो है कुछ बैक्टीरिया होते हैं, तो उसके कारण क्या होता है, जब भी हमें ये बाइट करता है तो बाइट करने के बाद में होता क्या है कि कुछ इन्फेक्शन हो सकता है। तो कभी भी अगर आपको बाइट कर जाता है, कभी भी काट लेता है, तो बिल्कुल भी ना घबराएं। मैंने पहले भी बताया था और अब भी अपनी वीडियो में आपको बता रहा हूँ कि जहाँ पे भी आपको बाइट किया है वहाँ से आप डिटॉल से, वहाँ पर डिटॉल से साफ़ करें। और डिटॉल से साफ़ करने के बाद में एक टिटनेस का इंजेक्शन आता है, जाकर के डॉक्टर से लगवा लें, आपको कुछ नहीं होगा, बिल्कुल भी आप बिल्कुल भी ना घबराएं। तो इस बात का विशेष ध्यान रखें। अभी हम आपको जो है निकाल करके जो है इसको दिखाएंगे दोस्तों। ये देखिए काफ़ी तेज़ काफ़ी तेज़ जो है दोस्तों इसने जो है भागने की कोशिश की है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, अभी आप देख सकते हैं दोस्तों, छोड़ते ही एकदम से इसने भागने की कोशिश की, तो बहुत ज़्यादा जो है तीव्र है ये। यही देखिए जो patragoh होती है, बड़ी गो होती है, उसी के ये छोटे छोटे बेबी हो जाते हैं, बेबी होते हैं। और इनका इसीलिए कलर अभी स्टार्टिंग में जो है कलर इसका अलग है कुछ दिनों के बाद। और देखिए काफ़ी लंबी ये अपनी जो है जीभ भी निकालता है, जैसा कि आप वीडियो में देख पा रहे होंगे, ये देखिए। और यही जीभ आने वाले समय में इसकी काफ़ी जो है बिग साइज़ की हो जाती है। और ये भी काफ़ी जो है बिग साइज़ के हो जाते हैं, काफ़ी जो है ती, तीन फीट सवा तीन फीट के भी ये हो जाते हैं, काफ़ी बिग साइज़ के हो जाते हैं। लेकिन हमारे यहाँ पर ये लगभग दो फीट के देखने को ईज़िली जो है मिल जाते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं, इसी को जो है vishkhopra बोलते हैं। लोगों के मन में इतनी दहशत फैला फैलाई जा चुकी है कि लोग देखते ही इसको जो है मार डालते हैं। और ए, बस बाकी तो आप सबने जो है सुना ही होगा। तो अभी आप देख सकते हैं, अभी हम जो है ये देखिए, ये देखिए दोस्तों, अभी इसने जो है मुझे, अभी हम जो है ये देखिए दोस्तों, इसने जो है अभी ये बाइट भी करेगा। देखिए दोस्तों, क्योंकि ये काफ़ी जो है बाइट बहुत तेज़ तेज़ करता है। अभी इसने बाइट किया, शायद आपको कैमरे में ना दिखा होगा, लेकिन हम अभी चाहेंगे आपको कि हम दिखा दें कि ये अपना मुंह खोले, लेकिन अभी तो फ़िलहाल ये क्योंकि काफ़ी ये भी, क्योंकि जब हम जीवों को पकड़ते हैं तो ये देखिए ये भी जो है घबरा जाते हैं दोस्तों।
हम चाहेंगे कि हमें वाइट करें, जिससे कि आपका जो अंधविश्वास है, आपके मन में जो अंधविश्वास इनको देख के फैला हुआ है वो जो है दूर हो। तो हम चाहते हैं, इसलिए मैंने इसको दोस्तों पीछे से पकड़ा हुआ है, क्योंकि आगे से अगर मैं पकड़ूंगा तो आप लोग कह सकते हैं कि हाँ ऐसे तो कोई भी वाइट करवा सकता है। तो मैं ईज़िली जो है, अभी इसने दो बार वाइट किया है फ़िलहाल। अभी हम फिर भी ये देखिए काफ़ी लंबी इसकी जो है जीभ होती है दोस्तों, ये आप देख सकते हैं। और ये इसकी जो पकड़ होती है पंजों की काफ़ी, अभी देखिए अभी तो बहुत छोटा है ये, अभी से इसकी इतनी पकड़ है। और जब ये बिग साइज़ का हो जाता है दोस्तों तो इसकी पकड़ बहुत ज़्यादा जो है, अभी आप देख रहे होंगे कैमरे में खैर इतने नन्हे नाखून तो नहीं दिखेंगे, काफ़ी इसके जो है नन्हे नन्हे नाखून हैं, लेकिन अभी भी इसकी जो पकड़ है, जैसा कि मैं देख पा रहा हूँ, अनुभव कर रहा हूँ मैं अपने, क्योंकि मेरे हाथ पे भी ये रखा हुआ है, तो जैसा कि मैं देख पा रहा हूँ तो ये काफ़ी ज़्यादा अभी, क्योंकि देखिए दोस्तों अभी मुँह तो फैलाया है, लेकिन ये हम चाह रहे हैं कि हमें वाइट करें, जिससे कि ये देखिए दोस्तों, जिससे कि आपका जो अंधविश्वास है वो दूर हो जाए। अभी ये भी काफ़ी परेशान है, काफ़ी देर से हमने इसको जो है, ये देखिए दोस्तों, देखिए कोई भी जीव जंतु हो, जब भी वो अपने पास वो ख़तरा देखता है, चाहे वो नॉन वेनमस हो या वेनमस हो, तो वो जो है काटने का जो है प्रयास करता ही है। तो बिल्कुल भी ना घबराएं। देखिए सही जानकारी ही सही बचाव है दोस्तों। अभी क्योंकि काफ़ी ज़्यादा गर्मी है और गर्मी में ये ऐसे नन्हे मुन्ने जीव काफ़ी परेशान रहते हैं, तो काफ़ी ज़्यादा मुंह फैला रहा है ये फ़िलहाल। हम ये देखिए दोस्तों, ये देखिए इस समय आप देख सकते हैं इसने काफ़ी तेज़ मुझे जो है वाइट किया। गर्मी बहुत तेज़ है, तो फ़िलहाल हम जो है अब कुछ ही देर के बाद इसको जो है रिलीज़ कर देंगे, क्योंकि हमारा यही कार्य है जीव जंतु को बचाना और फिर से उनको पुनर्वास के लिए किसी सेफ स्थान पर ले जा कर के छोड़ देना। तो आप देख सकते हैं काफ़ी लंबी ये जो है अपनी जो है जीभ निकालता है, और देखिए कितनी तेज़ ये, और देखिए आप नीचे से और ऊपर का कलर देख लीजिए कैसा होता है। सभी वैसे तो इसके बारे में जानते हैं, बताने की किसी को कोई आवश्यकता नहीं है। हमारे तो बस बताना यही है कि ज़्यादा से ज़्यादा इन जीवों को बचाएं और अंधविश्वास के चक्कर में बिल्कुल भी ना पड़ें कि ये जहरीला होता है। ये बिल्कुल भी जहरीला नहीं होता, बिल्कुल निर्विष होता है। ये देखिए, ये देखिए दोस्तों, अभी पूरी तरह से जो है इसने कई बार जो है बाइट मुझे कर लिया है, तो हो सकता है कल की वीडियो ना मिले, नहीं, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। ये बिल्कुल नॉन वेनमस होता है, घबराने वाली कोई भी बात नहीं है। कभी भी आपको बाइट करता है तो आप बिल्कुल भी ना घबराएं। एक बार फिर से कोशिश करते हैं कि हमें बाइट करे।
लेकिन दोस्तों अब ये जो है वाइट नहीं कर रहा है, फ़िलहाल आपने वीडियो में देख लिया होगा। और अभी हम इसको जो है रिलीज़ कर देते हैं दोस्तों, क्योंकि ये काफ़ी जो है परेशान हो गया है। तो अभी हम इसको रिलीज़ कर चुके हैं, क्योंकि ये जंगलों में ही ऐसे नन्हे मुन्ने जीव रहते हैं। तो आपने देख लिया होगा दोस्तों। फ़िलहाल मेरा जो आपसे कहना है, आपसे यही रिक्वेस्ट है कि कहीं भी ऐसे जीव आपको दिखते हैं और अगर आप मेरी एरिया में हैं, क्योंकि मैं डिस्ट्रिक्ट बिजनौर से बिलोंग करता हूँ, डिस्ट्रिक्ट बिजनौर के एक गांव में रहता हूँ, तो अगर आप डिस्ट्रिक्ट बिजनौर से हैं और मेरी एरिया में आपका जो है गांव आता है, आपको कोई भी सांप या कोई भी ऐसा कोई जीव देखता है जिससे आपको ख़तरा लगता है, तो आप मुझे कभी भी जो है कॉल कर सकते हैं। मेरा नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें, इस जानकारी को शेयर करें दोस्तों। और आपसे फिर से यही रिक्वेस्ट है कि ज़्यादा से ज़्यादा अपना प्यार सपोर्ट दें, इस चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि आपको आने वाले समय में अनेक प्रकार के जीव जंतुओं के बारे में अच्छी अच्छी नॉलेज प्राप्त हो सके। आइए दोस्तों, आज की वीडियो यहीं तक, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ओम।